तो चलिए आज हम लोग इन सब सवालों को सॉल्व करेंगे और जानेंगे कि कैसे इन सब सवालों को सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले लिखा हुआ है चित्र पाँच दशमलव तीन छः में बिंदुओं ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर जैसे देखिए ए ये है, बी ये है, तो इन दोनों के बीच में आपको तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है। जैसे यहाँ पर ए ये है और बी ये है, तो इनके बीच में आपको निकालना है। तो कुल मिलाकर जितने भी आपके चित्र बने हैं इन सब में आपको ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो hey guys, this is Anshu and you are watching topic knowledge. तो देखो ऐसे सवालों को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप ध्यान दीजिए यहाँ पर। तो देखिए इस पूरे तार को मान लीजिए आपका यहाँ से यहाँ तक एक पूरा तार है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए इस तार से ये तार देखिए दूसरा गया है और ये दूसरा तार है, ठीक। तो देखिए जब दो तार अलग-अलग हों तो वो उनका जो प्रतिरोध होता है वो आपस में क्या होते हैं, समांतर में होते हैं। तो देखो यहाँ पर एक तार ये गया है, एक तार ये गया है और समांतर में जो धारा होता है वो अलग-अलग होता है, ठीक। तो देखो यहाँ पर अब देखिए सबसे पहले यहाँ से आपका तार है और एक यहाँ पर गया, एक यहाँ पर गया। अब ये दोनों जो प्रतिरोध लगे हैं ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, समांतर में। अब इसके तरफ अब अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पर भी ये दोनों क्या है, समांतर में है, ठीक। अब देखिए जब इन दोनों को हम सॉल्व करेंगे तो देखिए कितना हो जाता है। देखिए जब अगर प्रतिरोध समांतर में हो तो देखिए वो क्या होते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले अगर आपके ये दोनों प्रतिरोध समांतर में है तो इनको हम लोग लिखेंगे एक बटा, यहाँ पर लिख लीजिए तुल्य प्रतिरोध, ठीक। यहाँ पर लिखिए तुल्य प्रतिरोध। तो आपका यहाँ पर तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, सबसे पहले इसको मान लीजिए आर डैश, ठीक। तो यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर अगर तुल्य प्रतिरोध होता है, जब देखिए प्रतिरोध समांतर में होते हैं तो इनको हम कैसे लिखेंगे, एक बटा आर, ठीक। उसके बाद जितने भी होंगे इसी तरह से जोड़ते जाएंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटा दो प्लस में ये क्या हो जाएगा, एक बटा दो, ठीक। इसी तरह से जितने भी आपके समांतर में होंगे प्रतिरोध सभी को इसी तरह एक बटा करके जोड़ते जाएंगे, ठीक। अब देखिए इसके बाद जब इसको हम लोग हल करेंगे तो यहाँ पर कैसे हो जाएगा, देखो हर बराबर है तो यहाँ पर ये ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, तो यहाँ पर एक एक कितना हो जाएगा, दो। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए आर डैश बराबर क्या हो जाएगा, एक एक दो और दो बटा दो, दो से दो कट जाएगा, कितना हो जाएगा एक। यानी इसको अब हम लोग क्या करेंगे, तिर्यक गुणा कर देंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जब तिर्यक गुणा करेंगे तो यह कहीं आप, तो देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा आर डैश बराबर एक ओम। तो यानी यानी इन दोनों के स्थान पर कितना प्रतिरोध लगा हुआ है, ये हो जाएगा यहाँ पर इन दोनों के स्थान पर आप हो जाएगा एक ओम, ठीक। तो ये ऐसे हो जाएगा। अब इसके बाद इसको हल कर लीजिए, तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर are to dash लगा दीजिए, यहाँ पर दो डैश लगा दीजिए, ठीक। तो उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटा तीन प्लस में एक बटा तीन, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक बटा में, देखिए हर बराबर है तो एक एक कितना हो जाएगा, दो बटा तीन, ठीक। और देखिए जब इसको तिरिया गुणा करेंगे तो ये देखिए कितना हो जाएगा, तीन बराबर में यहाँ पर टू are dash, ठीक। तो देखिए गुणा में ये, तो ये हो जाएगा भाग में, ठीक। तो यहाँ पर are to dash बराबर कितना हो जाएगा, तीन बटा दो, ठीक। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पर इसके स्थान पर कितना आ गया आपका एक, और इसके स्थान पर कितना आ गया तीन बटा दो। तो देखिए ये अब कैसा हो जाएगा, अब हम लोग इसको ऐसे बना सकते हैं। तो देखिए इसके स्थान पर एक ओम आ गया, ठीक। उसके बाद इसके स्थान पर कितना हो गया, तीन बटा दो ओम हो गया, ठीक। और यहाँ पर ये ये हो जाएगा, ये भी हो जाएगा। अब देखिए ये एक ही तार में है तो ये क्या हो जाएंगे, आपस में श्रेणी क्रम में हो जाएंगे। जब श्रेणी क्रम में हो जाएंगे तो श्रेणी क्रम में सभी प्रतिरोधों को जोड़ लिया जाता है। तो यहाँ पर एक हो जाएगा प्लस में तीन बटा दो हो जाएगा। अब इसको यहाँ पर करिए तो दो एक अन्नम दो, दो और इसके बाद ये देखिए तीन हो जाएगा, दो तीन पाँच बटा दो, ठीक। तो ये हो जाएगा ढाई, इतने ओम हो जाएंगे, ठीक। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको दूसरा सवाल बताता हूं। देखो यहाँ पर दूसरा सवाल आपका यहाँ पर ए है, यहाँ पर बी, यानी इन दोनों के बीच में हमें तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है। देखो ऐसे सवाल बहुत इजी सवाल होते हैं, अगर आप चाहो ना तो ऐसे सवालों को आप अपने दिमाग में फट दे इसको बता सकते हो, क्योंकि ऐसे सवाल बहुत इजी होते हैं। देखो कैसे, देखो ये दोनों क्या हो जाएंगे, आपस में श्रेणी क्रम में हो जाएंगे, ठीक। तो जब श्रेणी क्रम में हो जाएंगे तो इन दोनों को हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखिए सात और तीन, सात तीन दस, ठीक, ये हो, ये हो जाएगा दस और ये देखिए दस, तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, समांतर में। जब समांतर में हो जाएंगे तो एक बटा दस और प्लस में एक बटा दस, तो कितना हो जाएगा, एक एक दो, यानी कि आपका आ जाएगा यहाँ पर पाँच ओम, ठीक। जब इसको आप समांतर में निकालोगे तो ये आ जाएगा पाँच ओम, ठीक। और जब इसको इससे जोड़ोगे तो ये कितना हो जाएगा दस। देखिए ये, ये देखिए, ये देखिए आपका तार ऐसे है, तो देखिए ये तार ही ऐसे आया, तो देखिए ये एक ही तार है, तो ये श्रेणी क्रम में हो जाएंगे। तो ये पाँच और ये दस, दस पाँच पंद्रह, और देखिए ये क्या हो जाएगा, ये दूसरा तार है तो ये समांतर में हो जाएंगे, ठीक। और यानी पंद्रह एक बटा तीस प्लस में एक बटा पंद्रह, तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, समांतर क्रम में। तो जब इसको आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा पंद्रह ओम, ठीक। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए मैं आपको इसी को अब लगा कर बता देता हूँ। देखो सबसे पहले हमें तो ये पता है कि ये कितना हो जाएगा, सात तीन दस। तो अब इसको हम लोग सीधा डायरेक्ट इसको जोड़ते हैं समांतर क्रम में, ठीक, क्योंकि ये देखिए तार एक ही तार है तो ये श्रेणी क्रम में हो जाएंगे तो दस हो जाएगा, और जब ये तार एक दस हो जाएगा देखिए ये समांतर में हो जाएंगे तो, तो देखिए समांतर में सीधा हम आपको बता रहे हैं। तो देखिए आपका जो आर डैश हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, एक बटा दस प्लस में एक बटा दस, जो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा दो बटा दस, इसको यहाँ से काटेंगे तो ये हो जाएगा एक बटा आर डैश बराबर में एक बटा पाँच, इसको इधर गुणा करेंगे, इसको इधर गुणा करेंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा आर डैश बराबर पाँच ओम, ठीक। तो ये हो जाएगा पाँच ओम। यानी कि इन दोनों तारों को हमने सॉल्व कर लिया तो यहाँ पर आ गया पाँच ओम। तो अब देखिए आपका कैसा चित्र बन जाएगा। तो देखिए अब इसी चित्र को हम लोग ऐसे बना सकते हैं, ठीक। यहाँ पर ए हो गया, ये हो गया बी, और इसके बाद ये आपका यहाँ पर एक प्रतिरोध हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा पाँच ओम का, और इसके बाद यहाँ पर एक प्रतिरोध लगा हुआ है, ये कितना है, दस ओम का, ठीक। तो ये अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो यहाँ पर देखिए ये आपका एक तार हो जाएगा और ये आपका दूसरा तार हो जाएगा। तो देखिए ये ही तार तो आपका यहाँ से लगा हुआ है, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे श्रेणी क्रम में, तो ये हो जाएगा दस पाँच पंद्रह और ये हो जाएगा समांतर में, क्योंकि ये एक तार ये एक तार, तो आपस में क्या हो जाएंगे समांतर में। तो ये इतना इतना श्रेणी क्रम में जब जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा दस पाँच पंद्रह पंद्रह और ये हो जाएगा तीस ओम है। तो यानी यहाँ पर लिखिए ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध, ठीक। तो तुल्य प्रतिरोध आपका कितना हो जाएगा, तो तुल्य प्रतिरोध हो जाएगा एक बटा आर बराबर में एक बटा पंद्रह, देखिए दस पाँच पंद्रह और प्लस में ये हो जाएगा एक बटा में तीस, ठीक। तो देखिए दो से ऊपर नीचे गुणा कर देंगे, ठीक, और देखिए दो एक अन्नम दो, दो एक तीन। अब ये जब हर बराबर हो जाएगा तो ये हो जाएगा तीन बटा मा तीस, ठीक। और इसको इससे जब काटेंगे दस हो जाएगा, इसको तिर्यक गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा आर बराबर दस ओम, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए इसके बाद आपका ये सवाल है, अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करोगे। देखो सबसे पहले आप इन तीनों को सॉल्व करिए, ठीक। इन तीनों को अगर आप सॉल्व कर लेंगे तो आपका सवाल लग गया। कैसे, देखो ये दोनों तो क्या है आपस में श्रेणी क्रम में है, तो ये कितना हो जाएगा दो दो चार, चार हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा समांतर क्रम में, यानी ये दोनों श्रेणी क्रम में, ये हो जाएगा समांतर क्रम में, ठीक। तो अब देखिए ये चार है, ये दो है, तो समांतर क्रम में क्या हो जाएगा, तो देखिए एक बटा आर बराबर एक बटा चार प्लस में एक बटा दो, दो से ऊपर नीचे गुणा करके इसका हर बराबर कर देंगे तो यहाँ तो देखिए एक बटा आर बराबर एक बटा चार प्लस में एक बटा दो, दो से ऊपर नीचे गुणा करके इसका हर बराबर कर देंगे तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा एक बटा आर बराबर में दो एक अन्नम दो, दो एक तीन, तो देखिए तीन बटा चार हो जाएगा, और जब तिर्यक गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये आर बराबर आपका आ जाएगा चार बटा मा तीन, ठीक।
यानी अब इन तीनों के स्थान पर कितना आ गया यहाँ पर, यहाँ पर आ गया चार बटा तीन। अब देखिए आपका चित्र कैसे बन जाएगा। अब देखिए इसी चित्र को आप ऐसे बना सकते हो, ठीक। यहाँ पर एक प्रतिरोध है और उसके बाद यहाँ पर आपका एक प्रतिरोध आ गया, ठीक, ये आपका चार बटा तीन मान लीजिए, ठीक। और इसके बाद यहाँ पर एक प्रतिरोध है, ठीक, ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा आपका बी। तो देखिए यहाँ पर कितना प्रतिरोध आपका लगा हुआ है, तो ये आपका हो जाएगा दो ओम और ये भी है आपका दो ओम, ठीक। अब देखिए ये देखिए आपका एक ही तार है, तो ये सब तीनों क्या हो जाएंगे श्रेणी क्रम में। तो आपका जो आर यानी यहाँ पर लिख दीजिएगा ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध। तो अब इसके बाद जब आप तुल्य प्रतिरोध निकालोगे तो कैसे होगा, दो प्लस में चार बटा तीन प्लस में ये हो जाएगा दो, ठीक। और जब इसको हम लोग करेंगे सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाए, दो दूना चार, यानी चार प्लस में चार बटा तीन, ठीक। और जब इसको चार तीन बारह, बारह चार सोलह, सोलह बटा तीन, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। तो चलिए अब मैं आपको दूसरा सवाल बताता हूँ। अब देखिए आपका ये आखिरी सवाल है। अब देखिए इस सवाल को अगर हम लोग यहाँ से ध्यान से देखें तो ये तीनों देखो देखने में ही लग रहे हैं, ये देखिए समांतर, ये समांतर, ये समांतर, तीनों क्या है समांतर में। जब अगर ये तीनों समांतर में हैं तो देखिए इन सब का प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा यहाँ पर एक बटा आर बराबर एक बटा पचहत्तर प्लस में एक बटा पचास प्लस में एक बटा पचास, ये तीनों आपके समांतर क्रम में हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर एक बटा आर हो जाएगा और यहाँ पर देखिए एक एक दो, ठीक, तो एक बटा पचहत्तर और प्लस में एक बटा यहाँ पर दो बटा पचास, इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस, तो ये हो जाएगा एक बटा आर बराबर में एक बटा पचास प्लस में एक बटा पच्चीस। और इसके बाद यहाँ पर देखिए तीन से ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए ताकि आपका हर बराबर हो जाए। तो ये कितना हो जाएगा, तीन एक तीन, तीन एक चार, ठीक। तो ये एक बटा आर बराबर में चार बटा पचहत्तर हो जाएगा और जब इसको हम लोग तिरिया गुणा करके निकालेंगे तो ये हो जाएगा पचहत्तर बटा चार, ठीक। तो ये आपका आर हो जाएगा। तो यानी हम लोगों ने इन तीनों को जब सॉल्व किया तो ये आपका क्या बन गया, ये देखिए कितना आ गया, ये आपका आ गया था पचहत्तर बटा चार। अब ये देखिए आपका चित्र कैसे बन जाएगा, ठीक। देखो यहाँ पर ए है और यहाँ पर बी है, ठीक। अगर आप इन दोनों तारों को क्या करोगे, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका ए है और यहाँ पर देखिए आपका बी है, ठीक। अब अगर आप इन दोनों तारों को ऐसे करके जब आप इसको सीधा करोगे, ठीक, ऐसे जब आप करके इस तार को सीधा करोगे तो देखिए इन तीनों के स्थान पचहत्तर बटा तीन आ गया। तो जब आप इसको सीधा करोगे तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक आपका सीधा हो जाएगा और ये क्या हो जाएंगे श्रेणी क्रम में।
यानी आपका जो तार हो जाएगा वो ऐसे बन जाएगा, ठीक। यहाँ पर ये ए है और जब यहाँ पर कितना था आपका ओम, ये हो जाएगा सौ ओम का प्रतिरोध। और यहाँ पर जब हमने ये वाला सॉल्व किया तो एक ये हो जाएगा, यहाँ पर ये बी हो जाएगा, ठीक। जब इसको हम लोग ऐसे पकड़ के सीधा करेंगे तो ये आपका ऐसे हो जाएगा, ठीक, पचहत्तर बटा चार इतने ओम, ठीक। अब देखिए यहाँ पर लिखिए ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध, ठीक, तुल्य प्रतिरोध जब निकालेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटा आर, सॉरी श्रेणी क्रम में है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आर बराबर में सौ प्लस में पचहत्तर बटा में सौ, ठीक। और जब इसको हम लोग इधर गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार सौ, चार सौ में पचहत्तर जोड़ेंगे तो चार सौ पचहत्तर बटे में चार, ये आपका तुल्य प्रतिरोध आ जाएगा, ठीक, यही आपका आंसर हो जाएगा। और अगर आप इसको भाग करना चाहते हो तो आप ऐसे इसको भाग कर सकते हो, ठीक। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार एक अन्नम चार और यहाँ पर सात बचेगा, चार एक अन्नम चार और यहाँ पर आपका पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा और उसके बाद आठ सौ का बत्तीस हो जाएगा, यहाँ पर तीन बचेगा, दशमलव हटाइए, दशमलव लगाइए, यहाँ पर सात चौक अट्ठाईस, कुल मिलाकर आ जाएगा एक सौ अट्ठारह दशमलव में सात, लगभग ऐसे कुछ आ जाएगा, ठीक। तो ये आपका तुल्य प्रतिरोध, ये आपका यानी आंसर आ गया, ठीक। आई होप आज आपने इन सब सवालों को सॉल्व कर लिया है और मुझे ये भी आशा है कि आप लोगों को ये सब सवाल समझ में आ गए होंगे। और अगर आप लोगों को ये सब सवाल समझ में आ गए हैं तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं। अब देखिए आपको मैं अगले वीडियो में क्या बताऊंगा। अब देखिए आपको मैं अगले वीडियो में इन सब सवालों को बताऊंगा जो कि बहुत ही अच्छे अच्छे सवाल हैं, ठीक। तो अब आप अगले वीडियो को मिस मत करिएगा, मैं आपको ये सभी सवाल करके अगले वीडियो में बताऊंगा, ठीक। चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। और एक बात, आप लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए, ठीक। तो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and see you again in next video.